दोस्तों, Ajay Devgn की नई फ़िल्म Singham Again की रिलीज़ डेट को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है, जिसे सुनकर फैंस खुशी के चलते झूम उठे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने अपनी इस फ़िल्म को रिलीज़ करने की पूरी पूरी तैयारी कर ली है। खबरों के अनुसार फ़िल्म को अगले साल दिवाली पर रिलीज़ किया जाएगा। जी हाँ, साल 2024 में दिवाली के मौके पर Ajay Devgn एक बार फिर से अपनी फ़िल्म सिंघम फ्रेंचाइजी के साथ धमाका करने के लिए आने वाले हैं। इस बात की जानकारी ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श ने अपने एक पोस्ट में बताई है। आदर्श ने अपने पोस्ट में लिखा है, exclusive Ajay Devgn Rohit Shetty Singham again Diwali 2024 पर। Singham Again रोहित शेट्टी की सुपर सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी सिंघम का थर्ड पार्ट है। ये दिवाली 2024 पर रिलीज़ होगा। Ajay Devgn बाजीराव सिंघम के किरदार में एक बार फिर से लौटने वाले हैं। जुलाई 2023 से ही फ़िल्म की शूटिंग शुरू कर दी जाएगी। दोस्तों, तरण आदर्श ने अपनी इस पोस्ट में रिलीज़ डेट के साथ साथ शूटिंग को लेकर भी काफ़ी जानकारी फैंस के साथ शेयर की है। इस जानकारी में बताया गया है कि इस साल जुलाई के अंत में रोहित शेट्टी Ajay Devgn के साथ फ़िल्म Singham Again की शूटिंग शुरू कर देंगे। तरण के इस लेटेस्ट अपडेट ने फैंस को बेहद एक्साइटेड कर दिया है और अब फैंस इस फ़िल्म से जुड़ी आगे की जानकारी का इंतज़ार कर रहे हैं। Singham Again रोहित शेट्टी के साथ Ajay Devgn की ग्यारहवीं फ़िल्म होने वाली है, जिसका अनाउंसमेंट इसी साल जनवरी में कंफर्म कर दिया गया था। दो जनवरी को खुद Ajay Devgn ने सोशल मीडिया पर अपनी फ़िल्म के नरेशन की एक तस्वीर शेयर की थी। हालाँकि फ़िल्म से जुड़ी ज़्यादातर जानकारी प्राइवेट ही रखी गई है। Ajay Devgn ने नए साल पर इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर करते हुए लिखा था, रोहित शेट्टी की Singham Again के नरेशन के साथ नए साल की शुरुआत अच्छी की है। मैंने जो स्क्रिप्ट सुनी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और मुझे रोहित पर पूरा भरोसा है कि वो इस फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर बनाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे। ये हमारे साथ में ग्यारहवीं ब्लॉकबस्टर फ़िल्म होने वाली है। दोस्तों, बताते चले कि Singham Again में Ajay Devgn के साथ साथ लेडी सिंघम दीपिका पादुकोण भी नज़र आने वाली हैं। अजय के साथ साथ दीपिका भी हवा में एक्शन करती और विलन के साथ दो दो हाथ करती हुई नज़र आएँगी। इसके अलावा इस फ़िल्म में रणवीर सिंह का भी एक कैमियो हो सकता है। बात करें सिंघम फ्रेंचाइजी की तो इसकी पहली फ़िल्म साल 2011 में रिलीज़ हुई थी, जो बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट फ़िल्म रही थी। इस फ़िल्म में विलन के रूप में प्रकाश राज दिखाई दिए थे। इस फ़िल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफ़िस पर भी लगभग 100 करोड़ का आंकड़ा टच किया था। इस फ्रेंचाइजी का सेकंड पार्ट साल 2014 में सिंघम रिटर्न्स के नाम से सामने आया, जिसमें विलन के किरदार में अमोल गुप्ता दिखाई दिए थे। ये फ़िल्म भी सुपरहिट रही थी। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर करीब 140 करोड़ रुपए की कमाई की थी। अब देखना ये बाकी है कि Singham Again क्या कमाल करने वाली है। दोस्तों, आप Ajay Devgn की इस फ़िल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें।